बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकुम वर्हमतुल्लाइ वबरकातु नाजरीन और आप सब लोग कैसे हैं, उम्मीद करती हूँ के आप सब लोग खेरियस से हों, तो आज हैं बना रहे हैं बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकुम वर्हमतुल्लाइ वबरकातु नाजरीन और आप सब लोग कैसे हैं, तो आज हमने बनाई है ये चिकन बिर्यानी, जो के बहुत ही लाइट है, बहुत ही हमने रमजान के हिसाब से बनाई है, कि रमजानों में अक्सा कुछ ल बनाए और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाएं, ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, और आप सबसे पहले मेरी वी लिए ये आदा किलो चिकन, वन टीस्पून साबुद धनिया, वन टीस्पून सौंफ, टू टीस्पून दही, एक दार चीनी का टुकड़ा और एक स्टार, पांच काली मिर्च और दो लॉंग, दो हरी लाएची और एक बढ़ी लाएची, हाफ टीस्पून नमग, तीन कलिया लशन की और आदा इंच का टुकड़ा अधरक का ग्रेट किया हुआ, और इसके लशन की कलियों को भी हम बारिक बारिक काट लेंगे, एक तेज पत्ता, तो सब सब पहले हम यखनी तयार करने की नहीं रखते हैं, इसके लिए मैंने एक ये बरतल लिया है, इसमें मैं ये एक ग्लास पानी डाल रही हो, और गैस को हम अन कर देते हैं, तो ये गैस को अन कर दिया है, अब इसमें पानी में हम ये अधरक और लशन डाल देंगे, सौफ, दन्या, और ये सारे गरम मसाले जो मैंने आपको बिखाएते हैं, ये तेज पता, और ये नमक, और इसमें ये दही भी डाल दूँए, इसको अच्छा से मिस्टर देंगे, और इसमें एक अच्छा सा बॉइल आने देते हैं, इसको मैं इतना कवर कर देती हूँ, भी पाली में एक बॉइल आ चुका है, अब मैं इसमें ये चिकन एट कर दूँगी, और मैं इसको इस तरीके से, मैं इसको इसमें मिक्स करके, और दस मिनट के लिए मैं बिल्कुल अच्छ पर इसको कवर करके, पकने के लिए रख देती हूँ बस ऐसे, देखें के लिए सिलो आज पर इसको पकते वे दस मिनट हो चुके हैं, अब यह हमारे यह अच्छ सो तयार हो चुकी है, मैं गैस को आफ कर देती हूँ, और बिर्यानी के नी हमने यहाँ पर लिए है, यह 250 ग्राम बासमती राइज, इसको मैंने आदा कंटे पहले पानी में भिगो कर रख दिया था, वन टी स्पून अधरक लसन का पेस्ट और गरम मसालों में हमने यहाँ पर लिए एक हरी लाइची, दो लॉंग, एक दार्चीनी का टुकड़ा, चार से पांच काली मिर्च और एक बड़ी लाइची और हाफ टी स्पून या टेस्ट के साफ सो चाहिए हमें नमक, दो से तीन हरी मिर्च और आधा नीबू और इसको बनाने के लिए चाहिए हमें आधा कफ कुकिंग ऑईल, वन फोर टी स्पून लेंगे हम फूट कलर और वन टी स्पून केवड़ा वाटर, और गार्निशिंग के लिए चाहिए हमें थोड़ी सी फ्राइड ओनियन, अलब अगी जाल हम इसे सारा चिकन निकाललयाय और अड़ी इसेसं अटो चाहिएन बढ़ाग के लिए कर दोमाने मेरी करणाव जेए को बदलता है, अगरर कंवा आधार अब हम इसको एक साइट पर रख देते हैं अभी अब हम बिर्यानी बनाना स्टार्ट करते हैं तो हम गैस को हमने आउन किया है और इसमें ये आउल डालेंगे और इसको गरम और देते हैं अब हम इसमें गरम मसाले डालेंगे इस गरम मसाले अच्छे से फ्राई हो चुका है इतना अब इसमें अदरक लसन का पेस्ट डालेंगे तरिट में दालाओ तरख आपूए भरते। यह दूज़ा में रतेंगे रखेले बिए दूज़ाओ, दूज़ा रखाइगे तो पैसके अधर के लगए भी तूर किनेगे प्राई कर लिया है अब इसके जाहं हम इसमें नीबु एड़ करेंगे यह आदा नीबु था मैं इसको इस सब्सक्राइब दबाकर यह सी तरेशों से पूरा इसमें यह डाल देती हूँ अब अब उम इसमें पानी आपकरेंगे, अब ने एक लिलास मिरेटों करेंगे, भी एक लिए है हानी कि 250 ग्राम हमारे चावल न lást Landak, यापनी गिलास पॉर्पानी ही आपकरेंगे यापकटोन दूटी नहीं है नाटी इसमें वम्हेज को हम हीपर कर देते हैं और इसमें जूकर चाफल के साफ वह नमक डा-05100 तक हम अत्व आदेते हैं तalgाष हम जring上े list देखिया हमारे यपनी में अच्छा सा वाईल आचुपा है अब हम इसमें चावल एड़ कर देंगे अब एक बार नमक टेस्ट कर लें अगर आपको नमक कम लगे तो आप और नमक डाल सकती है अब हम इसको कवर करके पेपकने की नहीं रख देते हैं लिजी चावलो में भी हम गॉयल आ चुका है अब इसको पांच मिनट के लिए इसी तरीखे से पकने की नहीं रख देंगे पांच मिनट के बाद फिर हम आपको दिखाते हैं आज को हमने मेडियम कर रखा हुआ है देगे पूरे पांच मिनट हो चके हैं और इसका पानी भी खुशक हो रहा है अब मैं गैस को ना सिलोपे कर देती हूँ बिलकुल मैंने इसको सिलोपे कर दिया है और अब मैं इसको इसी तरीखे से पकने के लिए फिर रख दूँगी साथ से आठ मिनट के बाद फिर हम इसको चेक करेंगे आज जो है वो हमने बिलकुल सिलोपे कर दी है देगे हमारी बिर्यानी को पकते हुए पुरे साथ साथ मिनट हो चुके हैं पानी इसका बिलकुल खुशक हो चुका है अब मैंने ये फूट कलर इसमें मैं डाल दूँग हमें थोड़ इसमें फ्राइड ओनियन डालूँगी फ्राइड ओनियन और थोड़ इसमें गर्णिशिंग के टैम डालूँगी जब मैं सर्फ करूँगी और इसको सिफ दो मिनट के लिए और मैं कवर कर देती हूँ सिलो आज पर ही फिर दो मिनट के बाद फिर हम इसको लेजिए हमारी चिकन बिर्यानी बनकर तयार हो चुकी है यह बहुत ही जायखेदार बनी है आप इसको ज़रूर बनाए और इस रमजान में अगर कुछ हलका खाने का मन करें तो आप इसको ज़रूर ड्राइ कीजिएगा और मुझे अपना फीडबेक ज़रूर दीजिएगा इ एक और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज